Hello friends, welcome to my channel Ruchi's Simple Recipes. आज मैं बनाने वाली हूँ पात्रे की सब्ज़ी। पात्रा, जिसे हिमाचल में पतरोड़े कहते हैं और कई जगहों पे इसे Rickwach और Alu vadi भी कहते हैं। इसका वीडियो भी मैंने पहले बनाया था, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। आज मैं उस स्टीम्ड पात्रे की सब्ज़ी बनाऊँगी, इसे बिना फ्राई किए। ये चावल के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और आप चाहे तो इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं, पर ये स्पेशली चावल के साथ सबसे ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। मैं एक बेसिक सी ग्रेवी बनाऊँगी, उसमें मैं इसे डालूँगी। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए। ये पात्रा है, इसे मैंने एक दिन पहले ही बनाकर रख लिया था। आप साथ ही साथ इसकी सब्ज़ी बिल्कुल ना बनाएं, वरना ये ग्रेवी में जाते ही खुलने लग जाती है पूरी। स्टीम करने के बाद मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और इसके मोटे-मोटे स्लाइसेस कट कर लिए हैं। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं यहाँ पर। आप इसे ज़्यादा पतला ना करें, वरना ये ग्रेवी में पूरी घुल जाएगी। उसके बाद हमें चाहिए होंगे कुछ प्याज और टमाटर। यहाँ प्याज को, तीन बड़े प्याज को मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। एकदम छोटे-छोटे पीसेस में इसे कट करें। और उसके साथ ही मैंने तीन बड़े टमाटर लिए थे, उनका मैंने पेस्ट बना लिया अच्छे से ग्राइंड करके। आप चाहे तो पैकेट वाली टमाटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह। तीन हरी मिर्चें ली है मैंने, सूखी लाल मिर्च ना यूज़ करें, हरी मिर्च यूज़ करें, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और सात से आठ कलियाँ ली थी लहसुन की, उसका मैंने पेस्ट बना लिया है। और दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल लिए हैं, सरसों का तेल लिया है मैंने यहाँ पे। और तड़के के लिए मैंने यहाँ पे जीरा लिया हुआ है, एक छोटी चम्मच जीरा यूज़ करें। मसालों में मैंने नमक लिया है स्वाद अनुसार, एक छोटी चम्मच हल्दी और दो छोटे चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है। आप चाहे तो जीरा पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ यूज़ नहीं किया है। और एक छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे रेड चिली पाउडर यानी कि लाल मिर्च पाउडर लिया है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। अब मैं इसमें तेल डाल दूँगी गर्म होने के लिए। यहाँ मैंने दो बड़े चम्मच यूज़ किए हैं ऑयल, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम इस तेल को गर्म होने देंगे। अब ये तेल भी हमारा गर्म हो चुका है, मैं इसमें जीरा ऐड कर दूँगी। फ्लेम को आप लो ही रखिएगा, ज़्यादा बढ़ाकर मत रखिएगा। ये मैंने ज़ीरा ऐड कर दिया। अब मैं इसमें प्याज भी ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स कर दे अच्छे से। और आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। नमक ऐड करने से प्याज हमारा जल्दी पक जाता है। और याद रखिएगा कि नमक पत्ते में भी हमने डाले थे, तो इसके बाद हमें ग्रेवी में सिर्फ प्याज और टमाटर के लिए ही नमक ऐड करना है।
इसे अच्छे से मिक्स कर ले और थोड़ी देर भून ले। प्याज हमारा भून चुका है। अब मैं इसमें गार्लिक का जो पेस्ट था, लहसुन का, वो डाल रही हूँ। इसे भी अच्छे से भून ले जब तक कि इसकी कच्ची स्मेल ना चली जाए। इसे मैंने भून लिया है तीस सेकंड तक। अब मैं इसमें हल्दी ऐड करूँगी। गैस का फ्लेम मैंने अभी भी लो ही रखा है। इसे भून ले अच्छे से दस सेकंड के लिए। फिर मैं इसमें टमाटर की प्योरे ऐड कर रही हूँ। और अब आप गैस के फ्लेम को हाई कर दें और इसे भूनें अच्छे से, जब तक कि ये टमाटर से ऑयल रिलीज़ ना हो जाए अच्छे से। और इसे चलाते हुए भूनें। इसमें मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर दूँगी ताकि हमारे टमाटर जो है वो अच्छे से पक जाए जल्दी। इसे मिला दे अच्छे से और इसे भून ले। ये देखिए टमाटर हमारा अच्छे से पक चुका है और ये सूख भी चुका है और ऑयल रिलीज़ होना भी शुरू हो चुका है साइड साइड्स में। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे। मैंने लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और यहाँ पे मैं हरी मिर्च को भी ऐड कर दूँगी, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। टमाटर के साथ ही हमेशा हरी मिर्च को ऐड करें या फिर टमाटर के बाद ऐड करें। टमाटर से पहले ऑयल में हरी मिर्च को कभी ना डालें क्योंकि उससे उसका फ्लेवर चला जाता है और वो जल जाता है। अब मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। मसाले को मैंने तीस सेकंड तक भुना है। उसके बाद मैं गर्म पानी डाल रही हूँ। यहाँ पे ठंडा पानी ना यूज़ करें वरना ग्रेवी का टेस्ट जो है वो ख़राब हो जाता है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके गर्म पानी डाल रही हूँ क्योंकि मुझे देखना है कि मुझे कंसिस्टेंसी कैसी रखनी है इस सब्ज़ी की। मैं इसे चावल के साथ खाऊंगी तो इसे थोड़ा सा पतला करूँगी। अगर आप इसको रोटी के साथ खा रहे हैं तो इसे ज़्यादा पतला ना करें। पर ऐसा है कि ये सब्ज़ी बाद में सूखने लग जाती है तो इसे हम थोड़ा सा अगर पानी इसमें ज़्यादा डालें तो ही ज़्यादा बेटर है। अगर हम इसे पूरा सूखा बनाएंगे तो बाद में ये सूख कर बिल्कुल ही मतलब सूखी हो जाती है और अच्छी नहीं लगती। पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है, इसे थोड़ा सा उबलने दूँगी। और याद रखें कि पत्ते में हमने नमक डाले थे, ये तो मैं बार बार कह रही हूँ, इसमें आप ज़्यादा नमक ना यूज़ करें ग्रेवी में। पानी उबल चुका है, मैंने उसमें ढक्कन भी लगा दिया। अब आप इसे ढक करके कम से कम दस मिनट तक उबलने दें। ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं। ऑयल हमारा रिलीज़ होना शुरू हो चुका है। इसका मतलब हमारी ग्रेवी जो है वो अच्छे से पक चुकी है और पानी भी उसमें पक चुका है बिल्कुल। अब मैं इसमें पत्तों को धीरे धीरे ऐड करूँगी। एक एक करके ही ऐड करें, एक बार में सारे ना ऐड करें। और इसकी थिकनेस देख रहे हैं आप, मैंने कितनी मोटी रखी है, पतली ना करें इसे, वरना ये ग्रेवी में जाते ही घुल जाएंगी पूरी।
इन पीसेस को ग्रेवी में डालने के बाद हमें इसे पूरा मिक्स नहीं करना है, बस इसके ऊपर हमें थोड़ी थोड़ी ग्रेवी डाल देनी है। इस तरीके से देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ। इसे पूरा हिलाए ना और इसे ढक्कन लगा करके लो फ्लेम पे कम से कम दो से तीन मिनट तक उबलने दें। अगर आपने ग्रेवी ज़्यादा रखी है तो आप ज़्यादा देर के लिए भी रख सकते हैं, पर मैंने ग्रेवी ज़्यादा नहीं रखी है उतनी, तो मैंने दो तीन मिनट बाद ही इसे चेक कर लिया। ये देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। इसका कलर भी इतना अच्छा आया है। अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। और ये देखिए, ये इसका फाइनल लुक। लग रही है ना टेम्पटिंग। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो इसे ट्राई ज़रूर करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, इसे लाइक करें। अगर आपको कोई डाउट्स रह गए हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर आंसर करूँगी।